हेलो एब्रिवान स्वाग था पी डबली ओनली आयस में सुप्रीम कोर्ट जुडिशल रिव्यू जुडिशल एक्टिविजम ये चैप्टर पढ़के हमको यूनियन जुडिशरी का एक फंक्शनिंग समझ में आने लग गई किया सर सुप्रीम कोर्ट जो हाइस टेंपल अफ हाइस टेंपल ऑफ जुडिशरी है वहाँ पर क्या हो रहा है कि यह ऐसे जजजस बनेंगे यह जजजस बन सकते हैं यह जजजस ऐसे रिटायर होंगे जो भी होंगे ठीक है जुडिशल रिव्यू में हमने देखा कि यह जजजस जब जनता की भलाई के लिए और साथ ही अप कि जुडिशरी एक्टिविजम दिखा रही है और खुद से एक कदम आगे बढ़के अपना रोल प्ले कर रही है सामाजिक दाइरे में इसी सामाजिक दाइरे में रहते हुए जुडिशरी का अपना एक्टिविजम दिखाते हुए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने स्पेश ही यह कि यह समझ में आये कि यह समाज का गरीब वंचित वर्ग है जो शोशत वर्ग है जो कभी कोट कचेरी के चक्र लगा नहीं सकता और डर्ता है को लिए कैज से होईत है क्या उनके विए कोई सुप्रीमिज जा सकता है करें जा सकता है कि नहीं हाई कोड़ तो टुल मिलाके यही है कि हा सर कौन जा सकता एंधर कि सकता है और कि की रात चाही कोझे लिए अःति एक काम के लिए और मैं देखता हूं कि लेफ्ट हैंड़ने लोगों के लिए तो क्या इस बात के लिए मैं चले जाओ सुप्रीम कोड प्याइल दाखिल करने नई अब क्या होगा कौन दाखिल करेगा प्याइल किन बातों पर प्याइल दाखिल होगी यह सावे देखना है अब यहां पर जुडिशरी का यह हमारा लास्ट चैप्टर है यूनिन जुडिश जुडिशरी की एक्टिविजम के ऊपर भी क्वेस्टन है कि जुडिशल लेजिसलेशन आपको याद होगा मैंने लास्ट में पड़ाया भी था जब जुडिशरी तोशल पॉलिसी में कॉंट्रिबूशन ने बाती है तो उसको कहते हैं कि जुडिशरी लेशिलेशन भी आपको चैप्टर पढ़ना पड़े आंसर आपको लिखना है डेड़ सो से धाई तो वर्ट का चैप्टर को पड़ो नोट्स बनाओ अपने आप इसकी समरी बनाओ और फिर एक क्वेश्चन उठाओ और बोलो क्या मैं इसको अटेम्ट करूं अभी इसको त्यार करने इसको अटेम्ट करने के लिए तो इस चैप्टर को शुरू करते हैं यहां से देखते हैं प्यायल दाखिल करने वाला प्राणी उसके पास एक चीज़ होनी चाहिए यह नहीं होनी चाहिए इसका जिकर हुआ था पहले यह क्या है यह है लोकस स्टैंडी मत अब हुआ यह कि कुछ समय पहले तक ऐसा ऐसा माना जाता था कि देखो जिसके अधिकार का हनन वा जिसके राइट्स इंफ्रिंज हुए हो जिसके राइट्स एब्रेज एब्रोगेट हुए हो केवल वही जाए सुप्रीम कोड ऐसे तो और को चल लेगा ऊपर आके नहीं तो एक ऊब सत्रेजन बहुत कमजोर है तो यह क्या करते हैं यह खुद नहीं जापाते हैं कभी भी कोड कचेरी के दरवाजे तक इन्हें नियाय मिलने की प्रक्रिया उन्हे लिए लंबी भी है इनके महेंगी भी और इनके लिए बहुत पेचींद आ हैं अब इसी काम के लिए फिर एक व्यक्ति खड़ा हुआ इसने बोला कि ऐसा है मैं जा रहों सुप्रीम कोर्ट आपके नाम पर आइविल आइविल गो टू कोर्ट ऑन यौर बेहाफ ठीक है तो ट्रेडिशनल रूल यही कहता था पारंपर्क तरीका यह था कि आप नहीं जाओगे स्टॉरी जिनकी प् मिलना administration of justice बहुत टफ हो जाएगा बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर आई पी आईल अब पी आईल नहीं यह चीज़ सॉल्व कर दी प्याइल ने बोला कि नहीं तुम जा सकते हो कौन रोका तुमको जाओ और जाओ और अच्छे से इनके लिए बहस करो अब क्या बोला गया कि ये जो शक्स है अब ये पॉब्लिक स्पिरिटेड इंडिविजूल है ये एक इसके मन में जनता के हित के लिए कोई अच्छे भावनाएं हैं ये इसके अंतरात्मा में जनता का भलाई है अब या फिर ये एक सोशल और्गनाजेशन भी हो सकता है ये आदमी ना हो अकेला ये एक ग्रुप हो तो या तो यह कोई ऐसा पॉब्लिक सेंटर्ड सिटिजन है कि साब कई सारे ऐसे बखील होते हैं जो खुधी से कोई अन्हुनी होते हुए देखते हैं और कहते हम जारे प्याई लागिल करने सुप्रीम कोड कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं हमार इसका रोल ही यही होगा जैसे एडियार तो एडियार आपको संस्था पता है ना इडियार फुल्फम क्या है यह तो पता होना चाहिए एडियार की तुम रिपोर्ट ही पढ़ते हैं अब टीक एन मूव दे कोड़ फॉर्ट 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 एनि परसन और ग्रूप परस के इनका जो उनका जो इनके साथ जो अनीती हो रही हो रहा था हमने बोला की माना आप कमजोर हो, आप सामाजिक, आर्थिक, शारीरिक, किसी और तरीके से आप बंचेत हो, आप disadvantageous position पे हो, आप समाज के उन वर्गों में से हो, जिसको रोजी रोटी के इंदिजाम करना होता है, जिसको ये court कजैरी की चक्कर जिससे नहीं जिले जाएंगे, तो आप एक काम करो आप बस खाली हमें अपना नाम, पता, गाह, उसब बता दो, हम जा रहे हैं आपके नाम पर सुप्रीम कोड, और हम नियाय आपको दिलवाने के लिए हम करेंगे मैनत, ठीक है, तो इसको हमने बोला, कि जब ये लोग जा रहे हैं, तो ये जा रहे हैं, पबलिक समविधान में कहीं मेंचन नहीं है, कि साब कोई किसी आर्डिकल में लिखा हुआ हो, यहां PIL दाखिल कर सकता है और कोई, नहीं, नहीं लिखा है, ये सुप्रीम कोल्ट ने अपने आप से इजाद किया है, अपने आप से इसको बनाया है, ये इन्वेंशन है, अब कुछ ल हुआ है, हमने उसको discover कर लिया, हमने एक नया rule, हमने एक नया nature का law discover किया है, जैसे Newton's laws of motion, they were not inventions, जो Newton's laws थे motion के, वो सारे के सारे प्रक्रती में मौजूद है, force equals to mass into acceleration, ये चाहे Newton धूने या ना धूने, अब ये law तो चले गई चलेगा, rate of change of momentum, तो ये तो रहेगा ही रहेगा हमें फरक नहीं पड़ता, पर invention किस चीज का होता है, invention होता है, light bulb का, light bulb कभी जमाने में किसी ने सोचा नहीं था, देखा नहीं था, फिर एक सहाब आए, या देना नाम, मैं किन की बात कर रहा हूं, जिन सहाब ने 10,000 बार उसको retry किया, fail हुए, तब जाके उन्होंने उसको इन्वेंट किया, एक light bulb को, तो ये फरक है invention और discovery में, अब PIL क्या हुई, क्या PIL जमाने में मौझूद थी, नहीं थी, तो PIL की invention हुआ है, PIL को बनाया गया है, PIL को इजाद किया गया है, एक किसी कोई उसका existence नहीं थी, और उसको existence में लाया गया है, फिर उसको हमने बोला, कि हाँ सर, ये सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक नया, एक नया टूल लिकाला है, जनता की भलाई के लिए, अपनी सहुलियत के लिए, अब क्या है क्या है, क्या है PIL सर, तो PIL हमें समझ में आया, जब हमने केस देगा, हमने का 1993 में केस हुआ है, जनता दल का, अब इसमें सु हमने का इनका इनका अपना इंट्रेस्ट है, या सम इंट्रेस्ट बाइविश्च दियर लीगल राइटे और लाइबिलिटी उन से एफ्ट हो रही हो, तो ऐसा कोई भी लेग लेगल एक्षन जो इनिचेट हो रहा होगा किसी कोर्ट आफ लो में किसी भी कोर्ट आफ लो में उसको हम बोलेंगे कि सब्सक्राइब अब एनी मेंबर ऑफ पॉब्लिक अब आदित्य सर आपके बहुत प्यार है और अपने बच्चे बहुत प्यार है तो अब ऐसे में क्या क्या हो रहा होगा क्या सुप्रीम कोड़ गईगी पागल बागल होगय हो गया जैम सबके लिए बराबर है करने चले जाओगे कि बच्चों के लिए जी स्थी टाफ है इसलिए जी स्थी अटादो नहीं वह वंचित वर्ग नहीं है पहली बात वह भले एक लास ऑफ परसन है पर उनका कोई लीगल राइड या कोई जनरल इंट्रेस्ट पुब्लिक इंट्रेस्ट उससे कोई उसका कोई इंट्रेस्ट बैब्लिक का पुविब कोई भी मेंबर कोई सदस्य पुब्लिक माने जनता अब जिसका कोई सवीजेंट इंट्रेस्ट हो he can approach the court for enforcing the rights of other persons and reversal of a common grievance के कई सारे लोग एक जगे रहे हui हैं आब वहापर हो रहा है वैं अब अदिकार कई सब्सक्राइम ने बोला कि हम कोई व्यक्ति कोई रीलDING संस था सुप्रीम यहाई कोड़ा बहुत उन जा सकती है यहां सकती है यहांसर यह ए से लोगों का अहित होने वाला है कि उनके अधिकार उसे चीने जा रहे हैं और उनको बेघर किया जा रहा है ना उनको मुवजा मिल रहा है उनकी जमीनों पर कब्जा हो गया है उनकी जो खेत खलियान ते उसमें आग लगा दी गई जो उनके कैटल था उसको छोड़ दिया गया उसके सारे जो अब कई बार क्या होता है आप तो खेर शहरों में रह रहे हो कुछ जो ग्रामीड परवेश के जो लोग होंगे उनको इस पता होगी कि गाउं में कितना मुश्किल होता है किसी गरीब व्यक्ति के लिए न्याय की लड़ाई क दिर्वाना करवा पाना अगर कोई छोटा गरीब व्यक्ति जो अपने गाउं में रहता है विचारा अपना रोजी-डूटी चला रहा है किसी तरह है अपने दो अपने दो फस्लें उगा पा रहा है उसको अगर कोट का चैरी के चक्करों में फसा दिया गया उतो गया क्या ह होगा गाउं के जो डबंग लोग होंगे वह आके उसके घर में तोड़ फोड कर देंगे वह उसके जतने खेतloe लो से फस़सल कड़удь कर देंगे और खड़ी फसलम आगा देते हैं रहा दिया जिस पर उनके घ़र इसके अलावा जो यह जानता हो कि साब लोगों का अहत हो रहा है और आइव टू पार्टिसपेट एक कॉमन ग्रीविंस है कई सारे लोग बेगर होने जा रहें कंपनी आगे गाओं में और जाके खाली कर रही हैं से यहां पर मॉल बनाएगी वह तब ऐसे में वह सफिशन अब एक ग्रूप ऑफ परसन भी मेंवर पबलिक है नाव प्याइल का तभी इसलिए नाम पढ़ाया गया है सोशल एक्षिन लिटिगेशन एसे यह फिर सोशल इंट्रेस्ट लिटिगेशन या क्लास एक्षिन लिटिगेशन के एक सामूहिक लोगों के जब की भलाई के में है यह आई है ऑफकॉरस हमारे जुडी शरी की सारी जितनी जितनी ज़्याधा जो इतरी जो घ्रू creeping बने हैं कई सारी डॉकरा इन्ट वह आई है उपकॉर्स तो आफडिक गासी एक थी पिए एक निटी सिस्टी में यहाँ पर क्या हुआ था कि पहली बार डिजाइन किया गया था तू प्रोवाइड लीगल रेप्रेजेंटेशन तू प्रीविएसली अन्रेप्रेजेटेट ग्रोप्स एंडेस्ट यूएस में अभी कई साल तक अभी कुछी साल कुछी द पना तो वहां प्याल वहँरोग भी है वहां पर साम्वल लोग भी श्कारिकें में तो वहां पे बहुत जादा जैसे हमारे जाती वाद है ऐसे वहां पे रेशियल और एथनिक माइनोरिटीज का डिस्क्रमिनेशन वहां भी हुआ है तो इन लोगों का रेप्रेजेंडेशन करने के लिए में सुप्रीम गोल्ड ने पहली बार इजात किया लाओ प्याइल अब लाओ इनसे बात करेंगे ओर्डिनरी मार्केट प्लेस पॉर लीगल सर्विसेज फेल टू प्रोवाइट सच सर्विसेज तो इस ग्रॉप्स तो सिग्निफिकेंट सेग्मेंट अब इंट्रेस नहीं करते है कैलिफोर्णिया में तो बहुत ज्यादा ओमलेस फिलेडल्फिया में जाधा होमलेस अब इलोगों के लिए यह लोग काहां जाएं यह किसको यह कौन इनको अपना मानता है उस में तो कहवर भीए there is no such thing called free lunch वाँ कुछ नहीं फ्रीवाहर्चीज का बिला आता है हरचीज क तो आपको पिम्हेंट करना पड़ेगा अम यह सब आपने कर्वाइं को कंट्रोल करने की बात होती है किसाब ज्यादा ज्यादा कार्वन फूंब नहीं होना चाहिए हमें क्योंकि विक्सित देश है इसलिए वहागे लोग ज्यादा आगे । पूछ सकते हैं समाज के लिए प्रयावरण के लिए धर्ती के लिए जल्वाइयू के लिए हमारे बीद्म विकास शील है अभी तो मुझास कर रहा है हमारी मजबूरिया एक मिंदस्री हैं लगाए फेक्ट्रिया लगाएं लेकिन उसको आफसेट करेंगे किसी तरह लगा के तो कई तरह के लोग हैं यहां पर आप देख रहें कलर के साब से खैर यह डिस्क्रिमिनेशन बहुत खराब था इन लोगों के लिए बहुत इन्हों ने जेला है और अब इनके ग्रूप्स पर काम करने के लिए वहा लोक स्थेंड य कुस्स अनी आजा अगर तुम समझते हो तो उनकी प्रोब्लम लाओ तुमारे मुसर सुन लेत हैँ लोकस एंड य भले तुमारा नहीं है लोकस ती możemy तुमरी Hindu नहीं यह उनके उपर बीत रही है पर तुम आगे बता दो सारी प्रॉब्लम हम सुन लेंगे यह होना शुरू हुआ हमारे यह अभी फिर हमारे क्या हुआ हमारे केस हुआ मुंबई कामगार सभा वर्सेज अब्दूल थाई तो बहुत पहले का केस था यहां पर जस्टिश कृष्णा यह जी ने बोला था कि पिया जो है यह बहुत ही इंपोर्टेंट रोल प्ले करेगी इन एंशॉरिंग दे लीगल सेस्टम सर्फ इन इंट्रेस्ट अफ पूर और जो कि यह जितने जो हमारी कामगार सभाएं हैं यह जितने लोग हैं यह लोग इनकी लिए जो इनको जो अन्याय हो रहा है के साथ अब इनके इंट्रेस्ट में पूर लोगों के इंट्रेस्ट में या ओप्रेस्ट लोगों के इंट्रेस्ट में पिया यह लाईगी हम करेंग को आप छोड़ी दो रिट पेटिशन जो नॉर्मल तरीके से आप जाते हो किसी अपने अर्जी लेगे कि हमारे अधिकारों का अनन हुआ हमको हमको जो है न्यायद लवाओ तो बले ही रिट पेटिशन अपना एक नॉर्मल प्रोसीजर है पर उसके अलावा एक प्याइल है जो कुछ नाम पता हो कोई अगर लीगल कम्यूनिटी के को लीगल पूरीश के चात्र हो तो वो इनका नाम जरूर जानते होंगे अब इन मैम का बहुत बड़ा सम्मान है क्योंकि इन्होंने क्या किया पाइन्होंने बिहार की सरकार के खिलाव बहुत बड़ा चैसे चल रहा है तपिला इंग उरानी जी इनका नाम है तो इन्हों ने क्या किया इन्हों ने एक आर्टिकल पड़ा कि 40,000 से ज्यादा ऐसे लोग हैं जो अभी बिहार की जेलों में सड़ रहे हैं और उनके उपर केस चल रहा है इन्हों ने जाके केस फाइल किया और 40,000 से ज्यादा अंडर ट तो पी अन्हों ने क्या बोला कोट ने बोला कि येस वी नो कि आपका कोई लोकस टेंडी नहीं है आपका कोई गरज नहीं पढ़ रही है ना आपके ऊपर कोई कुछ बीती है पर आप दाखिल करो पी आईल आप केस लड़ो वी अलाओ यू तो पर्सीव देकेस इन यही बात बोली थी अपिला हिंग राणी जी को फिर हमने बोला फिर हमने बोला मजर ओफ पी आईल्स यह बोली गई नाओ राइट तू स्पीडी जस्टिस यह जो है इडिज एमर्ज्ट अस बेसिक फंडमेटल राइट विच हैड बीन डिन डिनाई तो इस प्रिजनर्स ज इन्हों ने कहा कि नहीं अब हम हैं हम सुनते आपकी बात फिर केस आया अगला स्पी कुपता वर्सेज यून ऑफ इंडिया यहां पे इट वस प्रिसाइड़ेड ओवर बाइजसेश पी न भागवती जी अगयन यहां पे इन्हों ने बोला कि हम एक पी आईल को एक नई प्रिस्टिक्शन ऑफ हाई कोट अंडर 226 और सुप्रीम कोर्ट अंडर 32 एंड कैन सीक रेमेडीज फॉर वाइलेशन ऑफ लीगल और कॉंसिट्यूशन राइट फॉर फॉर दोस वाराइबल तो दूसों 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 सोचल एकनॉमिक और अधर सबिनिटी के जो भी कोई भी इंडिवीजूल और ग्रूप यह जा सकते हैं और सोचल एक्षन ग्रूप हो चाहें इंडिवीजल मेंबर हो यह इन दोनों इन दोनों आर्टिकल्स के तहत जो सुप्रीम कोट और हाई कोट के रिट जूरिस्टिक्शन वाले केसे हैं वाले आर्टिकल्स हैं उनके तहट आप जाओ उनकी भलाई के लिए आओ और हम पढ़ना चुरू करेंगे पियाएल ने उसके बाद तो ऐसा देखा है हमने इंडियन पॉलिटी में के क्या इन्हों ने जलवा दिखाया है पियाएल आप देखो कितने लेंडमार्क जज्मेंट हैं अभी यह तो खाली में वर्सिस कौन चाहिराबानो वी डैश तुम बताओं गया ठीक है ओपनिंग अपव सपरीमाला एंड हाजी अली श्राइंस तो विमन परिमाला के इसका नाम क्या था अपरीमाला के हम हम डेटी को तो हर को जानता है जो सब्सक्राइब वाला में जो देवता बैठते हैं उनक नाम उनका नाम सबको पता है जो केस था एक्चुल वह केस था इंडिया यंग लाइट असोसीएशन इंडिया यंग लॉयर्स एसोसीएशन याद आया यह ऐसे नाम होते हैं के इसके बलाई बलाई कुछ भी ओ अब जो हमारा लीगलाइजिंग कंसेंश्वल होमो सेक्शुल रच्टे थे तो डिकर्मन लाइज किया था सेक्शन 377 कोита 377 आयपी सिंक्रेमन लाइस करता था पेनलाइस करता उननेच्रलञ सेक्स को जोकी इंग्लिश पुराने इंग्लिश ओल्ड लॉयव्ब set क्या है कि इस सेक्शन 377 की वजए से कई सारे जो LGBT कम्यूनिटी के जो मेंबर्स थे जो लेस्बियन गेज इन लोगों को बहुत ज्यादा पैनल्टी का सामना करना पड़ता था बहुत ज्यादा सोशल इनके साथ और स्ट्रेश आइसे मौके होते थे जब इनके साथ अभद्र बात की जाती थी इनको कई तरीके से इनको प्रतारित किया जाता था फिर एक केस पहुचा सुप्रीम कोड जिसका नाम था नवतेज जोहर केस नवतेज जोहर केस याद आया अब ये केस का नाम था ठीक है इस केस की वजह से 377 को हमने कर दिया डिरिक्रिमिनलाइज और जस्टिस इंदू मलोतरा ने बोला था कि ये बहुत बढ़ा अपराथ हुआ है इंडियन सोसाइटी की तरफ से LGBT community के साथ हम शमा चाहते हैं हम आज इस गलती को सोधारना चाहते हैं and we apologize by correcting by correcting this this wrong this wrongdoing that has been done to LGBT community since so long कि हमारे Indian mythology में भी हमने बहुत बार देखा है कि खाली straight लोग नहीं होते थे वहाँ पर पहले भी lesbians, gay, bisexual लोग हुआ करते थे यूनच होते थे सब कुछ होते थे तो हम आपने ऐसे आज क्यों बन गए है कि हम इक बिल्कुली straight line में चलेंगे और जो इसके इधर-उदर होगा आम उसको इंसान नहीं मानेंगे खेर यह हुआ फिर legalizing passive youth inertia and so on कि यह तो के केस थे जैसे जियान कौर कि कह हैं यह ऐसे से केस रहे हैं इसके लावा environment के उपर पर्यावरण के उपर कई सारे प्याइल दाखिल हुई है एंसी महता जी अब भले वो अब भले वो गये थे रिट पेटिशन के थुरू पर ताज ट्रपेजियम केस में एंसी महता जी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था और ताज ताज महल के अराउंड जितनी सारे इंडस्ट्री इस थी उनको मजबूर किया कि आप लोग गैस जजेज के ऊपर और एक रिमार काता है कि जजेज डोंट जस्ट शेप लॉज नूँट शेप वैल्यूस और जस्टिस बैनेट ने एक बार बोला भी था कि करेज हिम्मत यह होती है अपने सामने चीज को लेगे आने के लिए ना कि यह सोचना कि यार मेरे सामने ना आए किस अफमारी सोसाईटी को अग्रिसड किया अरे सिसिनकिंग की तरफ शेफ क्रिपल तलाक को बैंड किया बिद्दत को बैंकिया पॉलिगैमी एक यहाँ अप रहा हो सब्रीमालठ को और ऑरो नहींकर करतना और मैं आपको बता रहा हूँ, ये case future में चलने वाला है, US की, Africa की, Europe की, Asia की और बाकी सारी courts हमारे इस case का जिकर करेंगी, अपने case reference में आप देखना, क्यों? क्योंकि इसमें पहली बार ऐसा हुआ था कि humanity versus faith, मतलब इंसानियत versus belief इसकी उपर चर्चा हुई थी, और इसमें जो एक ही opposing member थी, opposing judge थी, वो female थी, वहीं बोल रही थी, कि देखो faith जो हम सब का हमारी जो शरद्धा होती है, वो हमारी अपनी personal होती है, उसमें court को दखल नहीं देना चाहिए, जो जिसकी शरद्धा है, जो जैसे जिसके rules बने हुएं, उसको मत छेड़ो, मत करो, ले कि अन्याय था, अन्याय को हम dissolve कर रहे है, ठीक है, हाजी अली में तो पहले से ही औरते जाती भी थी, ठीक है, उसके बाद homosexual relations को हमने clear किया, हमने कहा कि यह जो हुआ है, अब तक इतने सालों से जो लोगों के साथ अन्याय हुआ है, हम आज इसको resolve कर रहे है, अब इसके बाद पैसिव यूथिनिशिया, कि अरुना शॉनबॉक के केस को तो मैं जिकर करना भी नहीं चाहूंगा, इतना दर्दनाक केस है, अब ऐसे केस में, हमारे हाँ, हमारे हाँ सिच्वेशन यह है, कि हम पैसिव यूथिनिशिया को allow करते हैं, case by case merit पर, active यूथिनिशिया को अभी नहीं करते हैं, यूथिनिशिया मने कि मैं अपने आप से मांग रहा हूं कि मुझे अब और इस जिंदगी में नहीं रहना है, मुझे जाने दो, तो यह हमारे हाँ, क्योंकि हमारे Indian mythology में बोला जाता है, जब आप किसी को जान नहीं दे सकते हो, तो आप जान ले भी नहीं सकते हो, आप कैसे किसी के जीवन का फैसला कर सकते हो, हासकर humans का, तो यहाँ पर जुडी शरी ने अपना रोल निभाया है, PIL दाखिल हुई, PIL दाखिल होने के बाद जुडी शरी ने उसको बड़ा है, सामाजिक हित में ऐसे फ सब्सक्राइब करना कि बिल्कुल सही है, फैसले डेटिंग एफेक्टिव अक्सेस तो जस्टेस तो दूस्टेस तो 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 यह जो दो बाई जा रहे हैं, तो पॉइंट ही क्या है, फिर क्यों हो इतने बड़े बाड़ी पार्ट 3 और इतना बड़ा चौडा ना आप बाते क सब्सक्राइब करते बाद सर छोड़ तो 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 इसी लिए फंडामेटल राइट्स जब मेनिंग्फुल तब कहलाएंगे जब उनका एंफॉर्समेंट किसी तरह हो पाएं, वह हो रहा है प्याइल के थ्रू भी नाव आगे चलो अब प्याइल के और फीचर देखो पहला फ आप कोई रहता है हाई-rise building में कोई बहुत बड़े 20 माले पर रहता है 25 माले पर रहता है और कुछ ऐसे घेटो हैं कुछ ऐसे छोटे इलाके हैं निचले पिछले इलाके हैं जहां पर पानी बर जाता है जहां पर स्लम्स हैं जहां पर बहुत जादा कूला कच्रा होता है तो उन्हें कहते हैं लो विजबिलिटी एरिया है यह हमको दिखाई नहीं देता छोड़ दो इनको मत देखो अब इनकी इन्हीं लोगों की भलाई के लिए ऐसे पूर मासस जो कि हमारे लो विजबिलिटी एरिया में पर रहते हैं फिजिकली भी और सोचली अब यह तो खेर फिजिकली सामने देख रहे है क्योंकि वंचित वर्ग क्योंकि ऐसे घेटो में रहे हैं जहां पर अच्छे स्कूल नहीं है ऑस्पिटल नहीं है मान लो भले वह सही जगह भी रह रहे होते हैं पर अगर वह समाज के ऐसे टेक्स इससे में नहीं है जान कि इतनी इंकम नहीं है कि वह अच्छे जगह पर रह सके अच्छे एजुगेशन उनको उनको मिल सकती उधीशन यह एक ईंकार्च एडयका सब्सक्टे होगा कि मुझे किसी से प्रॉब्लम मेरे डिस्प्यूट है मेरी चले लड़ाई एक दूसरा कोई टीचर है वो कहा रहा है कि मैं लूगा लाज जा के मैं कहा हूं सर मेरी लाज है दोनों मेरा होगी हम चले का दोना सुप्रीम कोट यह लग मैटर है ठीक है अब यह ओर्ड़नी ट्रेडिशनल अपने लिटिकेशन है प्रेल इस से अलग है व्याइग लिए लका सेम रोल नहीं है प्रॉछ डिवल का रोल-डिफरेंट विच यह जो ऑर्ड़ी जो हमारा लिटिकेशन होता है ये एक अशेंचली ओफ एडवर सरी क्यरेक्टर का ओए जहांपे of enforcing the right of one individual against another no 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 yeah as happens in normal cases in the case of ordinary litigation but it is intended to promote and vindicate public interest यहां पर यह promotion होता है public interest का public interest की stamping होती public interest को vindicate किया जाता है कि perfect यही रहना चाहिए यही बनना चाहिए अब violations of constitutional and legal rights of large number of people large number of people who are poor or poor ignorant पता ही नहीं है क्या पता इन a socially or economically disadvantaged position should not go unnoticed and unaddressed अब यह होता है कि इनका जिनका violation हुआ है कौन लोग जो यहां तो गरीब है यह पता ही नहीं है हमारा वाइलेशन भी हो रहा है लो हमें आईडिया ही नहीं था कभी किसी को consumer rights consumer rights में क्या होता है अब भाईया हर किसी को पता है कि हम MRP पर ही सामान खरीदेंगे और जो भारती रेल के जो वेंडर से हैं वो गहने हैं कि नहीं नहीं तो नहीं कितने कितनी बोतले में देखूं तो वाहां पता चला कि उसने हर बोतल 20 रुपई हम रहा हर बोतल बुस्क्राइब कमाएं हो गया काम इंका क्योंकि consumers को पता ही नहीं था भली वो पूर नहीं है पर कंजूमर को पता नहीं था विग्नॉरेंट है अब इनके इनका भी तो इनका भी तो एक संविधानिक राइट का हना नहीं हुआ है फाइलेशन हुआ है और अपना लीगल राइट तो अब इसके लिए भी हो सकती है क्या पता क्यों नहीं हो सकती है नाओ एसेंशली एक को अपरेटिव एफर्ट होता है बिट्वीन ओल स्टेक होल्डर्स क है क्या क्या जिन जिनका भी थोड़ा थोड़ा भी इंपैक्ट बढ़ रहा है किसी एक पूरे की पूरे केस पर चाहे पेटिशनर हो चाहे स्टेट हो या पबलिक अथारिटी हो या हमारे हो कोर्ट खुद अब हर किसी एंगल से आप याइल को देखोगे समझ में आएगा कि हाँ यह कोपरेटिव एफर्ट है तब की मिली जुली एक सरकार है सरकार तो नहीं पर मिली जुली एक पूरी ताकत है जिसकी वजह से हमारे गरीबों के या इग्नोरेंट लोगों के सबके राइट्स जो है सुरक्षित रहते हैं कि नौ परटिव एफर्ट होता है तो सिक्योर अब्सर्वेंट्स ऑफ दे कॉंसिटूशनल और लीगल राइट्स बेनेफिट्स और प्रेविलेजिस प्रेविलेजिस कंफर्ड अपन वल्लेरेबल सेक्शन अफॉप्यूनिटी एंडूरी सोचल जस्टिस तो देम यह उन त कोई अक्सरेंट नहीं पर कोई पब्लिक अनीती हुई है कोई पब्लिक के साथ अन्याय हुआ है उनकी कोई पब्लिक ड्यूटी को एंफोर्स करवाना हो अगर किसी सरकारी तंत्र की या प्रोटेक्टिंग सोशल कलेक्टिव और डिफ्यूज राइट्स तीन तरीके सा किताबों में किए डिफ्यूज लाइट होती है डिफ्यूज जो वो क्या किते हैं सब्सक्राइब नहीं होती है एसे इसंग कम करेशियों करने के लिए in traditional actions it is creative in nature rather than passive and it and assumes a more positive attitude in determining acts यहां पर हर बार आप देखोगे कि कोर्ट ऐसे नहीं बोलेगी कि अच्छ ठीक अगर ऐसी ऐसा केस है तो आप कोड़न में काम करो सरकार से अपील करवाल सरकार से बात कर नूव प्यायल में क्या होगा प्यायल में रिपोर्ट दो या आपना ऐसा कम किया था यहां पर फिर कोर्ट अपना पैसिव नेचर छोड़के एक्टिव नेचर पर काम करेगी बिलकुल एक्शन में आ जाएगी तुटिशल अक्टिविजम निभाया जाएगा फिर यहां पर और एक पॉजिटिव एटिट्विट के साथ जनता की भलाई के लिए जनहित में रोल कि दो इन पिल कोट इंजोई डिग्री अफ लेक्सिबिलिटी अन्नों तुट्राइल अफ ट्रेडिशनल लिटिगेशन जैसा अपना होता है वहां पर वहां पर प्रॉसिजर अडॉट प्रॉसिजर ले ले इट मस्ट भी प्रॉसिजर नोन टू जुडिशल टेनेट्स अब वकील जवाब देगा हां सर बिल्कुल देखो मैंने पूरी आपको पील में लग्की दिया है सारे के सारे सबूत उसमें जोड़ दिया मैंने पहले सही लच कहेगा हां बात तो सही कह रहे हो तो एक काम करते हैं इसको दुबारा सेकंड रीडिंग के लिए रख लेते है यकाम अपोनेट्ट पार्टी तो ऐसे मैं क्या हुआ कि एक जुडिशल जो टेनेट आट पहले से रेडि थे जो पहले ऊसे टैनेट्स माने परंपरा कहलो सॉर्ड उप इनके किग है लो? प्रोवनेंस भी होता है तो आप जो पहले से प्रोवनेंस है वह फॉलोर हो ऐसा नहों कि पूरे आपके तौर्टे हैं जो आपके तरीके हैं जो आपके चैरेक्टर्स तेके जूटिशल प्रोसीडिंग्स के वह फॉलो हो चाहे flexibility of maintain रखो अच्छी बात करते रहो now there is no determination on adjudication of individual rights नहीं है इनका judicial active जो जो हमारे जो individual rights होते हैं इनका कोई adjudication यहां पर कैसे होगा जब हम यहां मना कर चुके हैं पिछले slide पे कि सर यहां पर जो है private जगड़ों को यह entertain नहीं किया जा रहा है किसी के private अगर matter है किसी ने कोई अगर एक कोई अगर एक टीचर सुर्ण की बीच में जगड़ा हो गया किसी बात पर तो क्या सब्सक्राइब चली जाएगी नहीं टीचर को सब्सक्राइब तो क्यों करी थी क्योंकि उनको समय जिल्लत महसूस हो रही थी उनको अपनी ही कोड़ चैरी में इनके सबके लिए अपने यहां पर दाखिल कर लिये अपने पी या फिर जो लीगल सिस्टम में ही डिले हो रहे हैं जिनकी से कई ज November जाती है तारीक मिल जाती अगी रहे गई अगली बर देख रहे हैं कि डिले हो गया है शरकार से जवाब नहीं आया है कुछ नोख में आइशन लो भले लाव निया हम नहीं चलंग कर दिया लो तो उन्हें पता ही नहीं उन्हें उन्हें लैक ओमेंटेशन कर दिया उन्होंने उन्होंने फिर उसके बाद इसके P.I.L. के लिए फिर 1993 में फिर 2003 में इन guidelines को modify किया है इन्होंने बोला है कि ऐसे वाले matters में ही ऐसे 10 point हैं अगर इन में से किसी एक के ऊपर आया है को P.I.L. तो हम entertain करेंगे otherwise entertain नहीं करेंगे कैसा बंधुआ मजदूरी matters किर्मिटिया मजदूरी जिसे कहते हैं indentured servitude अगर bonded लेवर के ऊपर कोई अगर matter आया है हम सुनेंगे फिर नेख्षे चिल्डरन जिन बच्चों को नेख्लेट किया जा चुका हो जाहे वो human trafficking के शिकार या फिर non payment of monthly minimum wages to workers अगर किसी को नियुनतम वेज जो उसकी नियुनतम उसकी आय है जिसे मन्रेगा की योजना है तो वो क्या कहती है कि हम नियुनतम आय दे रहे हैं right to basic job हम एक right to employment दे रहे हैं लोगों को 6 महीने के लिए साल में हम उनको basic monthly income देंगे 400 रुपय देहाडी के साब से 12,000 महीना के साब से के लोग अपने जीखा सके हैं जिसको काम की जरूवत है उसको देंगे ठीक है अगर ऐसे लोगों को उनका minimum wage वो भी ना मिले या वरकर्स का हो workflowation दबागे वरकर्स के साथ बिल्कुल उनका शोशन हो रहा हो उनके काउनसे काम कराया जा रहा हो बारे-बारे घंटे तो लो क्या उसमें क्या करें या कैज्वल वरकर्स होते कई ऐसे वरकर्स जो गिग income पर काम करते हैं गिग माने होता है गिग गिग इंकम यह बताना जरूरी है यह आपके सोशल इशूज और गवर्नेंट चैप्टर में खासकार काम आएंगे तो गिग वरकर्स कौन होते हैं गिग वरकर्स होते हैं कई ऐसे लोग गवर्नेंट जो प्रोजेक्ट टूबर्जेक्त काम करते हैं आज काम मिला ठीक है कल नहीं मिला तो कोई बात नहीं करते हैं आजाइए को थे पाता नहीं क्या बस तो एसे लोगों को बोलते हैं casual workers जो हमारे informally हमारे सेक्टर में काम करते हैं अब यहां पर और इनकी complaints of violation of labor laws except individual cases किसी एक आदा बरकर कोई problem है वो अलग से कड़ाओ के कह रहा है जब मैं मेरे साथ दुरगटना होई है मिरे साथ मैं कुमार पीट हुई है तो उसको प्याल नहीं होगी उसके लिए फिर unions हैं उसके लिए फिर अलग हमारे हमारे पूरे कंपनी ट्राइब्यूनल से उसके लिए लेबर लॉग का पूरा अपना बई खाता पूरा बना हुआ है कई सारे ऐसे प्रावदान है जहां पर इंडिविजूल किसी cases की कहां पर उसकी का पर उसका नयाय और रिलीज या फिर सीकिंग रिलीज आफ्टर हाविंग गंपलीड़ चौदा साल इंजेल डेथ इंजेल या फिर ट्रांसफर रिलीज ऑन परसनल बॉंड स्पीडी ट्राइल एज फंडमेंटल राइट कई इनके पास कई ऐसे मौकों पे प्याइल दाखिल हो सकती है जैसी अब पेटिशन अगेंस पुलीस पुलीस जब आपकी अपराद की एफ आयर नहीं लिखती है तो या फिर यह फूर रिफ्यूजिंग टूरेजिस्टर केस जब पुलीस आपको परिशान करें या डेथ हो जाए पुलिस का स्टडी में अब भी प्याइल फिर तो प्याइल य रेप मर्डर किड्नापिंग एटसेटरा जब तहेज के ऊपर बहू को किसी तरह जब सताय जाता है बहू की जब हत्या हो जाती है या और भी जब और तो जो और भी तरीके से जुलम होता है उन सब के ऊपर प्याइल ठीक है आगे चलो पेटिशन कंप्लेनिंग और हरास्मे सब्सक्राइब पेटिशन्स परटेंगंटु अन्वार्मेंटल पॉलुशन के अब आ जो पुर्यावरण पर इस्तवश्य पूर्ट टॉयवार्ट पर्यावरण के ऊपर्चल बैलन्स ड्रग्स फूर्ड एल्टरेशन मेंटिनेंस फैरिटेज ब्रियादेश्वर मंदिर इन सब के ऊपर या फिर पेटिशन फ्रॉम रायट विक्टिम्स जो डंगा के पीडित लोग होते हैं या फैमिली पेंशन के लोग इन्हीं ऐसी दस मैटरों पे हमारी पियाईल सुनी जाएगी सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला था बलोचा केस में कह आगया केस के से मेंशन नहीं है केस का आप नाम देख लेना 1988 में फिर आगे चलो यह वाली कैटेगरी इस विल नॉट बेंटेटेंट कौंसी कौंसी लैंडलोट टेनेंट मैटर यह सुप्रीम कोड ने सेट किया है यार भाई हमसे ना होगा यह ऐसे मैटर है यह पेपी आइ आप पॉइंट क्या है अपने लैंडलोट टेनेंट का मैटर वन टू वन होता है सिविल कोर्ट में चले जाओ नहीं समझना रहा रिसकोड में चले जाओ हो जाया का सौल सर्विस मैटर एंड दोस पर टेनिंग टूप पंशन एंड ग्रैट्यूटी सरकारी सेवाओं में चो तो हमारी सरकार होती है इनके डिपार्टमेंट्स एंड लोकल बॉडीज एक्सेप्ट जो बाकी 10 में काउंट हो रहा है एक्सेप्ट दोस रिलेटिंग टू आइटमस नंबर वन टू टेन अबब तो पिछले दस में आ गए हो तो ठीक हम सुन लेंगे पर उसके अलावा अपना ट्राइब्योनल होता है अपना इंटरल अफेर्स का पूरा डेबार्टमेंट होता है अपना पूरा इंक्वाइरी के लिए उनके पूरा एक पूरा संसाधन होते हैं माया करनो हो जाएगा माभी सॉल एडवेशन टु मेडिकल एंड अधर एजूकेशन इंसी इसी ब कि इस सोट से कोट से केश चीनो और तुम और तूम साल को जल्दी पर इस बात पर प्याइल नहीं जाएगी तो और कोई होगा प्याइल के प्रिंसिपल क्या होने चाहिए पियाइल्ग के जो फंडमेंडल्स हैं वो कैसे होंगे तो 32 और 226 के अंदर जो पावर मिली है सुप्र एनी इंटरेट पर सन्पोर्स हम जानते हैं कोई भी व्यक्ति जो इंटरेस्ट डोले के लिए वेलफेर के लिए पुझो जो लोग अपने यहां पर कोड बोलेगी कि वी आर कॉंसिट्यूशनली बाउंड तो प्रोटेक्ट फंडामेटल राइट्स ऑफ सच इस एडवांटेजिस पीपल हम सुनेंगे इनकी बात अब क्या होता है जब प्याइव दाकिल होती है और कोई बहुत ही पबलिक इंप्रोटटन्स का मैटर है बहुत ही दम पता है कि यह जन हित का मैटर है यार अगर यह अभी सब्सुट कुछ बिगड़ने वाला है तब क्या होगा के लुद बोलेगे तुम बच चिठी वेजो हम मान लेंगे तुम लाओ बस चल्दी लाओ किसी तरह डालो पिल हम देख लेंगे उसका तो लेटर हो या टेलिग्राम हो कुछी भी तरीके से मान लेंगे कि हाँ यह पिल है आजा बस जल्दी सॉल गर्माइस को मैटर को यहाँ पर इशूज ऑफ पॉलिक importance enforcement of fundamental rights of large number of people vis-a-vis the constitutional duties of and functions of the state are raised the court reads a letter or a telegram SPIN yeah important I am about it oh come on various keyboard job injustice hoty hair to a large number of people up kya over court will not hesitate to step in for some nighty a cold bolegy enough is enough for auto yeah and we invoke article 14 and 21 as well as the international conventions on human rights which provide for a reasonable and fair trial oh yeah injustice over your own is on my hora I upload your head private company was out to bad bad kick up some of the collective or garib low person over then we have to step in we have to come in now yeah fair common record और पता ही हम जोकस एंडी जो होता है लोकस एंडी मुने हमारी गरच क्या मेरी गरच है कि आफरिका मेरे से कुछ भीती है नहीं तो यानिकि लोकस एंडी यह तैकरता है कि क्या मैं मेरा है इस कोर्ट से कैस से तालूग किया है अब दाल में लोकर ऐंडी की जो रूल उते हैं रिलक्स होते हैं तुम्हारा पोई तालूग नहीं तुम्हां इंट्रेस्ट है ओ तुम भए चलो तुम बात करो अपने लॉयर के थुरू बात करो ठीक है जब कोर्ट इस प्राइम फेसी सटिस्फाइब आउट वाइलेशन ओफ एनी कॉंसिट्यूशन राइट प्राइम फेसी इसका मतलब होता प्राइम मनें उपर उपर से देखने पर अगर खाली हमने खाली शकल हमें समझ में आ रहा है कि हां यहां पर जो है वाइलेशन हुआ है और अफ एक ग्रूप फीपल विलोंगें टू डिस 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 अटेगरी इट में नौट अलाव दर स्टेट और गवर्मेंट जब स्टेट और सरकारें कहती है कि काम करो यह जो पेटिशन जो फाइल हुई ह इन लोगों के अत्याचार के अगेंस्ट तो इस पर यह पेटिशन को मेंटिन नहीं किया सकता है ऐसे करती है कि यह पेटिशन है क्या यह मेंटिन कर सकते वह आप या नहीं यह मेंटिन अच्छी की नहीं है तब ऐसे में जब को ऊपर से देखने में समझ में आ जाए कि हाँ अन्याय तो हुआ है कई लोगों के साथ हुआ है और खास करके वो लोग जो है तब कोड गएगी तुम चुप रहो तुम तुमारी नहीं सुनेंगे तुम एकदम मत बोलना कुछ भी के पेटिशन मेंटेन होगी या नहीं होगी तुम पहले हमारी बात सुनों हमारी बात सुनने हमारी बात यह है कि अन्याय हो रहा है अन्याय हो रहा है इंजस्टिस इस म किमजोर्ब तब का है जए एकदम को पुशित एकदम शोष्ट वर गया अमारा अब तब सरकार है तो सरकार है यह सवाल नहीं पूचेंगी कि यह प्रसीजन कीमेंट इमेंडीटी हो सकती है कि नहीं हो सकती है नई भूल जाओ भी समय नहीं आप पहले अन्य आए हुआ उसको तई करो अब क्या होगा कि प्रोसीजरल लॉज जो होते हैं देपलाइव प्याइव गेसेज देख प्रिंसिपल्स ऑफ रेस जुडिकाटा इक नया वाड़ लाटन वर्ड है तो यह क्या होता है यहीं से बात करते हैं कि रेस जुडिकाटा कहता है कि देखो एक केस था अब कोई केस था सुप्रीम कोर्ड में गया हाई कोर्ड में गया इस केस को फाइनली सुप्रीम कोर्ड ने बोला है हाई को ने बोला कि यह ड Sag हो चुका है यह Case solve हो गया है इस case is solved solved and settled इसको हमने set कर दिया है इसको हमने बोल दिया है कि अब यह Case हमारा close हो रहा है अब कोई और जना हो ते इनी पार्टियों में जो यह case चल रहा था जो यह जो यह case के लिटिगेंट्स थे या ओपोजन थी पेटिशनर थे रिस्पॉंडेंट्स थे कुछ भी एपलेट एप एपलेंट्स थे तो अगर इनी लोगों में से जो यह लोग थे या जो यह केस लड़वा रहे थे ठीक है ऐसे केस थे तो यह फिर बोलें कि सर कैन वी रियोपन इसको फि तो यह क्यों हुआ है दिस इस नीड ओफ पाइनलिटी के जुडीशरी की एक चाहत है जुडीशरी की मढद एक नीड है कि घेस को उसके लोजर तक लेके जाए फाइनलिटी लोजर अब अगर यह ऐसे बार बार स्ट कोई भी कोई होwonऄ मैं नहीं रहा इसलिए एक प्रिंसेपल है रेस जूडीकृरा ता यह सेटल्ड एंद विल नौत डेगें अब क्याता है कि ब्रिस्टितर लोस्ट यूप एल्प लाई होते हैं वह तो थे प्रिपन रच जूडिकाटा और प्रिंशिपल्स अनलोग उप्लाए डिपेंड नेचर प्रिशन एड जैसे प्रिटिशन का एक जिसे कहते हैं मोटो है कि हम जितने डिस्प्यूट है उनको सॉल करें चुट्टी करें खतम करें सेटल करें पूजिशन ओफ लॉप तो अगर यह नहीं हो पाया तो पॉइंड़ी क्या है फिर यह कभी लग रहा है कि यहां पिल दाखिल कोई और चुटी कशल सॉल कुल कर रहा है पर हमने पμε्सक्राइब Kinका नेचर है और फ्रैक्ट जोबूर इस खेस के circumstance जो भी है इस issue के यह typical है यह important है भली different नहीं हो हम बिल्कुल नहीं कह रहे हैं हम कह रहे हैं सेम ब्रिंजबल हैं ऐसा ही case पहले आया था था आचा हो सकती है पूसकती है जज़ को ख envision होना पड़ेगा कि हाँ ये जनहित में है ये है इसका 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 सखमस्तांस यह ऐचार करता है यह बेश हुझ बारा से 109 छो इस फिर श analysis फिर से हो तो जो रैस यूडी काटा प्रिंसिपल होता है दिस सीग्स तो प्रमोट दफेर अड्मिस्ट्रेशन अफ जस्टिस और ऑनस्टी एंड प्रिवेंट द लौ फ्रम अभी फिर तो अगर जो रैस यूडी काटा यही हासल करवाता है कि ऐसे जो लोग है अब ऐसे गया केस वही कि वही सोल वो गया आप रहें लें उसको अब मत खूल तो उसको अमने बोल दिया केस को दोबारा रिवापन ना करवाना प्रिंस बोलो व्रजुडी काटा हमारा फैनलिटी आ चुका है हमारा क्लोजर आ चुका है हम सेटल कर चुके है इस पोजिशन अफ लॉ ले कि यार सुनूंगा मैं मुझे इंपोर्टन लग रहा है ठीक है बुलाओ एविटेंस मुलाओ विटेंस मुलाओ ठीक है फिर बात होगी तो यह हो सकता है अब जो डिस्प्यूट होगा बिट्विन टू वारिंग ग्रॉप्स लड़ाई यह आपास में मारा गाजी हो रह लिटी केशन भी हो गया प्योरली इन डर्यलम ऑफ प्राइवेट लो फ्राइवेट लो है जैसे टेनंडट वह अपना टेनंजी एक तै या कोई अपना ऐसा कोई ऐसा एक यह जो एक नॉर्मल एक कोई ऐसा लड़ाई जग्ड़ा आपस में जो एक नॉर्मल एक के तहट that would not be allowed to be to be agitated as PIL फिर नहीं होगी वो लड़ाई आपकी सपरेट चल नहीं वाँ तो आगे लोड़ो फिर उसको अब इन अप्रोप्रेट केस अल्थो अल्थो पेटिशनर माइट हैव मुवड़ कोड इन इस प्राइब इंट्रेस्ट और रिद्रेसल फॉर द फॉर इसका पर् इप्रोप्रेट केस है वो सकता है जो भी केस के बारे चर्चा चल लही थी परिटिशनर ने भले अपने पर्सनल रिजंज के लिए इसको अपने ये परसनल ग्रिवांस को रिजॉल्व करवाने के लिए अपने अपना प्रिशन डाली थी ठीक है लेकिन कोट नहीं का यह है तिरवायू के लिए हम एक लडएंगे कोई पर्यावर रण के लिए ठीक है और मैं कै दूँके नहीं सर lagi क्या है कि मुझे नब हग होगरा है मुझे जाहल ऐर पीज्ट्रशन हो रहा है और मेरे साथ वहाँ जैदा अपराद और यह रहे हैं अब मैं जिसे मैं यूरी आ है तो बहुत पॉलूशन हो रहा है और गाये थीक है तुम्हारे साथ अनीथी now court in special situations may appoint Commission or other bodies of inquiry for the purpose of investigating into the allegations and finding out facts अब इसके बाद मैंने कह दिया कि सब्सक्राइब बहुत खर्च होता है यहां पर बहुत जादा SPM और बहुत जादा यहां पर जो एक युवाई गंदा है पाटिकुलिएट मैटर बहुत है है यहां पर टू-पर फाइव टैन सारी चीज़ें यहां पर P.M.V.M. जिसको प्रोल दिया है और यह सब के सब्सक्राइब हिसे हो सकता है कि आपने जो फेक्ट दिये सच नहीं और फेक्ट और भी कुछमिल जाए तो हमें नहीं पता क्या प प्रवेजमेंट और पॉबले इस्टीशन टेकन ओवर बाइस सच कमिशन कोई सरकारी संस्ता ही चल लहीं थी मानलों मेरे घर के बराबर में एक रिफाइनरी है इंडियन ओयल की वारे फाइनरी से होको आगे आपने एक आग जलती दिखी होगी आग तरकार स्प्रेम कोड कह सकती है यह जो हमने कमिशन मनाया जो इसकी स्टड़ी करना जा रहा है अब इसका मैनेजमेंट भी सबाइब जब तक यह जब तक यह चीज आगे इसको सब्सक्राइब नहीं करते तब तक इसको जिम्मेदारी है कि जाके इस पूरे पूरे पॉब्लिक अपने आप से लेगा फीडिटर्रा है प्रिंटिपल ली है कियार कोर्ट चायक काम देका ऺइ комментария qa काम नहीं कि आनुबि नहीं है कि आर्पने आप से जो है कानून भी बना रही है कानून कोड़ रहा है उसको अरे करके सजा भी दलवा नहीं है खुणी से आलो आलोगी ढार लाइस्टेशर बन गया हमारे यहां भी नहीं इट शैल आलसो टेक अटमोस्ट केर नॉट टू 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 इस जूरिस्डिक्शन वाइल परपर्टिंग तो प्रोटेक्ट दू राइट्स पीपल फूर फूर मिंग वाइलेट इजब लो है उतना ही बहुत है ठीक है अब इसके बाद और वॉर्ड ओर्ड ओर्डिनरी ली नॉट स्टेप आउट अफ़ नोन एरिया जो जूडिशल रिव्यू की अब तक की जो सीमाय थी वही वही फॉलो होंगी और उसके अलावा आगे उसके आउस समीक्षाओं को ज्यादा उसक सब्सक्राइगा तब मैं पढ़ाऊंगा कि 142 वाली जो पावर होती है जो सुप्रीम कोड के पास होती है वह अलग होती है ठीक है थाई कोर्ट ऑल्दो में पास अन ओर्डर पर दूइंग कम्प्लीट जस्टिस तू द पार्टीज इस डावर अकेंट वार्टिक अर्टिक 142 आर्टिकल सुप्रीम कोड के लिए है अब वो बन वाटिटी जो है बहुत ही भयानक आर्टिकल है सुप्रीम कोड की पावर दिखाता है वह यह इसी पावर हाइग के पास अपना ओर्डर पास करने की यह पावर है कि वह कंप्लीट जस्टिस कर सके रिट जुरिजिशन के वो पूरी पूरी तोर से नियाय पूरा हो जाए कंप्लीट हो जाए उसकी ऊपर हाई कोड अपना अपना ओर्डर जोगा पारित कर सकता है ना ओर्डर ली नॉर्मली क्या होगा हाई कोड शुट नौट एंटरेटीन रिट पेटिशन बाइव वे अफ पिल क्या हुआ यह य पांसे में क्या हुआ कि यह केस तो गया रिट पेटिशन के थूप यह केस प्याइल नहीं हुआ था जो ताज ट्रबेजियम केस है अब हाई को नॉर्मली रिट पेटिशन वाले केस प्याइव से नहीं लेने चाहिए ठीक बात है वेस्टिशनिंग प्याइव वालेडिट और स्ट्रूटरी रॉल नहीं होना चाहिए रपाई ले सकते हूं या प्याइव रिट होती है यह क्वेचन आया अब यूप्याइव जब जो अब यह जो रिट है रिट इस एर रिटन कमांड गिवन बायक गोड्वाइव को पता था हमको यह रिड जो है पांस तरीके ही र are used for enforcing an action or stopping an action from happening यहां पर क्या होगा जो पेटिशनर होगा इस टिपकली दा इंडिविज्वाल और ग्रुप फूस फॉर्डमेंटल राइट इसी एक रिट है जो प्याइल की तरह काम करती है भले मैं ग्रिव नहीं हूं पर मैं भी जा सकता हूं सुप्रेम कोड किसी और के ग्रिवांस को सौल करवान है याद है याद बड़ी तादाद में जनरल पॉब्लिक आराम से पूरा पूरे कलेक्टिव राइट्स की बात हो रही है यहां पर ठीक है प्याइल इस रेट टूद जनरल पॉब्लिक वेल बीग इंस्टेट ऑफ पर्टिकुलर लिटिकेंट किसी एक की बात नहीं होगी वह एक इस नौट डिरेक्ली एफेक्टेड बाइद बाइद इशू पर भले इशू से एफेक्टेट नहीं है पर लेकिन उनका मन है कि मैं लोगों के लिए लड़ाई करूं लोगों की जाके बात करूं प्याइल को एडमिट करने के लिए सुप्रीम कोल्ट ने गाइडलाइन भी जो आब कि इन्होंने में गलगों की तो उसको पॉलिलिसिटी के लिए यूज मत करो उसको प्राइवेट इंट्रेश मत ए इसको पैसा इंट्रेस्वेटिकेशन इंटिकेशन मत बना उसको मीडिल लास इंट्रेस्वारिकेशन मत बना हो क्योंकि क्या हो रहा है जो लोग है वो STEPHAN इस से प्राइविट इंटरेस्ट मेरा जोड़ा हुआ इस से क्या पता मिरा इनाम हो जा उसके लिए तो क्या हो रहा है सुप्रीम कोड ने बोला कि ऐसा है पिया ये कोई दवाई नहीं नहीं है for all the wrongs no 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 PIL को आप सही तरीके से उस करो PIL it essentially means to protect basic rights of the weak and disadvantaged people जो लोग बिचारे कमजोर तब के लोग थे जो वंचित वर्ग था हमारा बार बार कहें चुके हों मैं now there have been in recent times increasingly instances of abuse of PIL जैसे आपको एक केस बताऊं कि आगरा के एक प्रोफेसर थे बहुत पुरानी बाद हो इसन 2001 की बात है तो उसमें क्या हुआ वो जो सहाब थे वो प्रोफेसर सहाब PNO का शाहिद नाम सांगा तो वो क्या हुआ वो गए सुप्रीम कोर्ट यह बोलने यह कहने कि जो तैज महल है यह तेजों महले है यह जो है यह बहुत पुराना यह यह शाहजान नहीं बनाया था यह बहुत राजभूताओ का बनाया हुआ इसक्रीद नहीं हो यह कुछ और हो कि यह ब्यूज है कि पढ़ा सिस प्यायल सब ऐसा फेक दिया कि अब उसको नहीं कर रहे हैं लोगों के लिए तुम जने क्या ही तुम तो आलागी अपना गेम खेल रहो प्रोफेसर हो तुम एंचाटी पढ़े हो के नहीं एंचाटी में एंचाटी जो कहा रही है उसको तो सच मान लो नहीं मान रहे है therefore there is a need to re-emphasize the parameters within which PL दाखिल होनी चाहिए PL can be resorted to by a petitioner and entertained by the court क्यों हर कोई PL हर जगे PL पढ़ जाए किसी बात पी प्याइल पढ़ जाए यह गलत है अब क्या है तो इन्हों सब्सक्राइब के लिए एक पूरा एप्रोप्रियेट फॉर्मिलर रूल्स बना दो सब्सक्राइब कर दो इनको ताके कभी दिक्कत ना हो हर हाई को चाहिए कि PL दाखिल होए PL को कैसे आप समझोगे PL में क्या आपको बोलना है कैसे डील करना है उसके लिए हर जज़ को अपने आपसे वो समझे इससे बैतर है कि हार हाई को अपने आपसे गैडलेंग मना दे नाओ और शुड प्राइम फेसी वेरिफाइब देशाल ऑफ पेटिशनर बिफोर इंटरटेनिग देशनर का ग्रेशनर आप तै कर लो या पेटिशनर जो है कोई एरा गेरा नत्तू कह रहा है या जो पेटिशनर है वो एक प्रॉपर उसके ग्रेंशल उसको फिट कर यह प्राइम फेसी सटिस्फाइब रिगार्डिशनर अब कोई अपील को एपल लिग देशन नहीं है तो इस प्रॉपर प्लिक इंट्रेस्ट इस एट इस इनवाल्ब विफोर इंटेनिंग पेटिशन यहां एक जन हित की बात तो है इस में कही ना कहीं से प्रॉप शूड इंशोर्ट विट इंवल्स लाजर पॉपलिक इंट्रेस्ट ग्रेवटी अज़न सी इस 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 गिवन प्रिविलिटी ओवर अधर प्रेशन इचांप ज्यादा एक जादा बडिग पॉडिक जनता की इट की बात हो विए अरजन सी की बात हो मैटर बहुती ग्रेव हो व तो ऐसी पेटिशन को पूरी इंपोटेंस दो ओवर अधर पेटिशन्स नाओ कोड शुट अलसो इंशूर दाट दर इस नो पर्सनल गेन प्राइवेट मोटिव और अब्लीक मोटिव बहाइंड फालिंग भी रहती है कि हर तरफ से पैसा आ रहा है वो डू डाले पड़ें प् अगली बार वह गलत पैल डाला भूली जाय अगली बार वह ऐसी आड़ी तरची पैल लिखना सोचे भी न क्या पता इससे पर अब और नाम हो जाए मेरा तो अगर ऐसी पैल आई कोड उसको फिर माफ नहीं करेगी फिर क्योंकि कोड़ का कॉसली आपने प्रेशियस टाइम वेस्ट किया है और को अपने परशान किया है एंड अडॉप्टिंग सिमिलर नॉवल मैथर्स टुकर फिर्विलस पेटिशन आती है परफिलेस माने बस कोई मतलब ने है ना सिर न पैर लगा दिया ले महले है तो यह पिया यह यहां पर चैप्टर हमारा खतम हो रहा है थोटा चैप्टर था यहां पर हमारा पार्ट इज्समें था हमारा यूनियन हमारा यूनियन वाला सारा पार्ट खतम हो गया है ठीक है नेक्स क्लास से शुरू करेंगे हम गवर्नर गवर्नर फिर आएगा हमारा थी एं ठीक है तिल देन यू स्टे सेफ कीप स्टड़िंग एंड गुद लक